अगर हमारी जीगे जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइब कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कूर में मत भूलिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, लेटेस न्यूज अपटेट सबसे पहले देखने के लिए आपको करकेट से जोटी तबाम जनकरने सबसे पहले देखने के लिए मिल सकें भारत और उस्टिला के बीच तीन वंडे मैचों की स्रिंकला उस्टिला में खिली जा रही है और इस श्रिंकला का दूसरा मुकाबला कल एडिलेट के मैदान पर केला गया जहाँ पर भारत टीम के बल्ले बाजो और गेंद बाजो ने बहतरीन और शांदार प्रदिर्शन करते हुए भारत टीम को जीता हाथ सिल करवाई और इसी के साथ इस वंडे श्रिंकला में एक एक की बराबरी हो चुकी है अब श्रिंकला का तीसरा और आकली मुकाबला भी अगर टीम इंडा जी चाती है तो वह इस सिरीज को अपने नाम कर लेगी दोस्तो पहले हम आप लोगों बता देंगी मैच के दोरान ऑस्टेलिया ने पहले टॉस जीता था और बल्ले बाजी करने का निर्ने लिया था और बल्ले बाजी करते हुए ऑस्टेलिया नो विकेट खोकर 29 रंड बनाए यह जानते हैं कि आकर कर ख़लिल आहमत ने ऐसा कर आण जसकेुए सब्सक्राइबहर अमट को पांचे हbung क्लिल एमन ने जल्दी से छल्दी धक्कन को खुला और दिनेशकारतिक को पानी पकड़ा दिया और उसी के दोरान महिंदर सिंग धुनी को गुसा आया क्योंकि पानी पिछ पर टपकरा था और अगर पानी पिछ पर गिर जाता है तो बल्लेबाज को बल्लेबाजी करने में परशानी होती है इसलिए महिंदर सिंग धुनी खलील आमत पर भड़कते हुए दिखाई दिये तो दोस्तों आप लोग हमें नीचे कमेंड करके बताईए क्या महिंदर सिंग धुनी को उन पे चिलाने की बजाए उन्हें प्यार से समझाना चाहिए था वीडियो तेखने के लिए आप लोग का भात भात धन्यवाद जै हिंद जै भारत